नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर। सबसे पहले आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत बधाइयाँ और शुभकामनाएँ। तो इसी बीच आप लोग के लिए एक वैकेंसी आ चुकी है जो कि आई है Bihar Police की तरफ से, जो कि है बीपीएसएससी की तरफ से। तो इस वैकेंसी से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन है कि इसका ऑनलाइन फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहा है, इसकी एज लिमिट क्या है, इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या होने वाला है, फॉर्म फीस इसकी क्या है और इसमें जो भी हाइट चेस्ट ये सब मांगी गई है वो कितनी होने वाली है, तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में पूरी डिटेल से आज बात करने वाले हैं। तो इसलिए वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं इसे। देखिए, सबसे पहले अगर बात करें तो ये वैकेंसी जो है वो बिहार के एसआई यानी कि सब इंस्पेक्टर के पद पर आई हुई है और साथ में एक सर्जेंट पद पर आई है। इन दो पदों पर ये भर्ती निकाली गई है। तो इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है वो 16 अगस्त से आप इसका फॉर्म भरना स्टार्ट कर सकते हैं, जो कि आपकी ये चलेगी। फॉर्म की जो इसमें लास्ट डेट है वो है 24 सितंबर, यानी कि बहुत लंबा समय आपको लगभग यहाँ डेढ़ महीना का आपको समय यहाँ मिला हुआ है। तो आराम से आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बात कर ले इसमें कि आखिर इसमें कितनी पोस्ट पर ये भर्ती आई हुई है, तो देखिए इसमें जो एसआई की पोस्ट है पुलिस सब इंस्पेक्टर की, तो उसमें जो आपकी यहाँ वैकेंसी है टोटल उन्नीस सौ अंठानवे वैकेंसी आई हुई है, यानी कि एक हज़ार नौ सौ अंठानवे। और जो दूसरा यहाँ सर्जेंट का यहाँ पोस्ट निकाली हुई है जिसको हिंदी में परिचारी बोलते हैं, तो उसकी टोटल यहाँ दो सौ पंद्रह वैकेंसी। ये दो वैकेंसी आप लोग के लिए यहाँ टोटल आई हुई है, जो कि आपकी बाईस सौ तेरह वैकेंसी इसमें हो जाती है। तो इसमें साथ में आपका सैलरी का भी यहीं पर बात कर लेते हैं कि सैलरी आपकी यहाँ लेवल सिक्स के अंतर्गत पैंतीस हज़ार चार सौ से स्टार्ट होगी, जो कि आपकी जाएगी एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक। ये जो है पुलिस एसआई की। और साथ में जो सर्जेंट की पद है यहाँ भी आपकी पैंतीस हज़ार चार सौ स्टार्ट होगी, जो कि एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक यहाँ आपकी सैलरी होने वाली है। तो सैलरी बहुत ही अच्छी है, तो इस फॉर्म को अप्लाई करिएगा। चलिए बात कर लेते हैं अगर इसके एज लिमिट के लिए, तो देखिए इसकी जो एज लिमिट है जनरल कैटेगरी के लिए वो 20 से सैंतीस वर्ष है। अगर आप यहाँ 20 वर्ष पूरे कर चुके हैं और सैंतीस वर्ष से ज़्यादा के नहीं हुए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो आपकी जो यहाँ एज काउंट होने वाली है वो एक जनवरी 2020 से काउंट होने वाली है, यानी कि एक जनवरी 2020 तक आप 20 साल के हो जाने चाहिए, तब आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। वहीं बात करें अगर ओबीसी कैटेगरी के लिए, तो ओबीसी वालों के लिए भी यहाँ 20 वर्ष मिनिमम है, जो कि आपका एक जनवरी तक हो जाना चाहिए, और अधिकतम आपका 40 वर्ष तक आपकी यहाँ एज लिमिट रखी गई है। साथ में अगर बात करें यहाँ बाकी महिलाओं के लिए, तो महिलाओं के लिए भी यहाँ 20 से 40 वर्ष की एज लिमिट यहाँ पर रखी गई है।
और इसी के साथ अगर हम यहाँ एससी और एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए बात करें तो उनके लिए जो एज लिमिट है वो 20 वर्ष से 42 वर्ष यहाँ रखी हुई है। तो आप लोग अगर इस एज लिमिट के अंतर्गत आते हैं तो इस फॉर्म को आप लोग भर सकते हैं। अब बात करें अगर इसके फॉर्म की फ़ीस के बारे में तो देखिए इसकी जो फॉर्म फ़ीस है जनरल कैटेगरी के लिए वो है सात सौ रुपये, चाहे आप पुरुष हो या महिला हो। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए भी यहाँ सात सौ रुपये रखी गई है। साथ में यहाँ ई बी सी या बी सी बैकवर्ड कैटेगरी जो है, यानी कि जो ओ बी सी कैटेगरी है, उनके लिए भी यहाँ सात सौ रुपये रखी गई है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो। ओनली एससी और एसटी कैटेगरी के जो है यहाँ स्टूडेंट भरने वाले हैं इस फॉर्म को, उनके लिए फॉर्म फीस जो है वो चार सौ रुपये रहेगी, चाहे आप मेल हो चाहे फीमेल। तो आपकी फॉर्म फीस इतनी रखी गई है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और ये ऑनलाइन ही आपको जमा करनी है। Banking, debit card, credit card जैसे भी आपको ठीक लगे आप उस हिसाब से इसे पे कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में कि आखिर आपकी पढ़ाई कहाँ तक कंप्लीट होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ आपको किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपका यहाँ ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, यानी कि स्नातक परीक्षा आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। आप चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की को, कोई ऐसा विश्वविद्यालय हो या फिर राज्य सरकार यानी कि स्टेट गवर्नमेंट का हो, तो आपका यहाँ यानी ग्रेजुएशन मांगा गया है। ग्रेजुएट अगर आप हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और यहाँ जो आपके ग्रेजुएशन कंप्लीट होने की जो डेट रखी गई है वो एक आठ दो हज़ार बीस रखी गई है, यानी कि एक अगस्त 2020 तक अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है, आपका रिजल्ट आ चुका है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब बहुत लोगों को ये मतलब कि क्वेश्चन होगा कि कोविड नाइन्टीन के कारण हमारे अभी पेपर नहीं हो पाए तो क्या हम भर सकते हैं? तो जी नहीं, आप ये फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, क्योंकि यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि एक आठ दो हज़ार बीस तक अगर आपका यहाँ रिज़ल्ट आ, आ जाता है, उत्तीर्ण अगर आप हो जाते हैं ग्रेजुएशन में, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो जिन जिन लोगों का ग्रेजुएशन कंप्लीट है एक आठ दो हज़ार बीस तक, तो वो लोग इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करिएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो आपका तीन स्टेज में होके गुजरेगा, जिसमें आपका पहले प्रीलिम्स एग्जाम होगा, उसके बाद मेंस का एग्जाम होगा, उसके बाद आपका यहाँ पर फिजिकल होने वाला है। तो देखिए जो आपका प्रीलिम्स का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें आपका टोटल यहाँ सौ क्वेश्चन आने वाले हैं, जो कि दो सौ मार्क्स के होंगे। एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा, दो घंटे का आपका टाइम मिलेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप ही क्वेश्चन आएंगे आपके, और उसमें से तीस प्रतिशत अंक आपका लाना ज़रूरी है। साथ में अगर बात कर लें कि इसमें आपका सब्जेक्ट कौन आएगा, तो देखिए सब्जेक्ट यहाँ आपके दो आएंगे सिर्फ। यहाँ आपका जनरल नॉलेज पूछा जाएगा और साथ में आपका यहाँ करंट अफेयर्स पूछा जाएगा। तो ये दो ही सब्जेक्ट आने हैं, कोई मैथ, कोई रीजनिंग, कोई इंग्लिश यहाँ नहीं आने वाली, ओनली जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स प्रीलिम्स के एग्जाम में। देखिए साथ में अगर बात करें मेंस के एग्जाम के बारे में, तो देखिए मेंस के एग्जाम में जो है तो यहाँ आपकी दो पेपर होंगे।
दोनों पेपर आपके दो दो सौ अंक के होंगे। तो देखिए कैसे होने वाला है कि यहाँ जो पहला पेपर होगा वो आपका सामान्य हिंदी का होगा, जिसमें 100 क्वेश्चन आएंगे, 200 मार्क्स के, दो घंटे का टाइम। उसी प्रकार दूसरा आपका जो पेपर होगा मेंस के ही एग्ज़ाम में, वो आपका होगा यहाँ, जिसमें सामान्य अध्ययन यानी जनरल नॉलेज, साइंस और history, polity, geography, math, reasoning, ये सभी चीज़ें आएंगी। वो भी 200 नंबर का होगा, 100 क्वेश्चन होंगे, दो घंटे का टाइम मिलेगा। तो मेंस का आपका ये पैटर्न होने वाला है। उसके बाद जब आप ये मेंस भी हो जाए, हाँ एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ आपका माइनस मार्किंग भी रहने वाला है, जो कि 0.2 अंक यहाँ कटने वाला है आपका। तो ये आप लोग भी ध्यान रख लीजिएगा। और इसके बाद जब आप इसे भी अगर क्वालिफाई कर जाएंगे तो फिर आपका यहाँ पर होने वाला है फिजिकल। फिजिकल में क्या होगा मैं आगे अभी बताने वाला हूँ। अब बात कर लेते हैं फिजिकल के बारे में। तो देखिए फिजिकल में सबसे पहले अगर मैं हाइट की बात करूं तो जनरल जनरल और ओबीसी वालों के लिए यहाँ एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर की हाइट रखी गई है। और साथ में यहाँ जो एससी और एसटी कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए जो है यहाँ पर 160 सेंटीमीटर की हाइट रखी गई है। और उसके अलावा जितने भी यहाँ फीमेल हैं यानी कि महिलाएं हैं उनको यहाँ 155 सेंटीमीटर की हाइट मांगी गई है। और साथ में उनका जो वजन है, वेट है, वो 48 किलो होना चाहिए। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिए। साथ में जो यहाँ जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए यहाँ जो है चेस्ट रखी गई है तो वो इक्यासी सेंटीमीटर और फुलाने के बाद छियासी सेंटीमीटर। और वहीं एससी और एसटी कैटेगरी के लिए यहाँ 79 सेंटीमीटर और साथ में फुलाने के बाद 84 सेंटीमीटर उनकी चेस्ट मांगी गई है। और बाकी अब बात कर लेते दौड़ के बारे में। तो देखिए पुरुषों के लिए जो यहाँ दौड़ होने वाली है तो आपकी एक मील की दौड़ होगी, यानी कि एक मील का मतलब होता है कि 1600 मीटर। तो 1600 मीटर की यहाँ आपकी रनिंग होने वाली है, जो कि आपको यहाँ टाइम मिलेगा छः मिनट तीस सेकंड का। लगभग साढ़े छः मिनट में आपको 1600 मीटर की दौड़ कंप्लीट करनी है पुरुषों के लिए। महिलाओं के बारे में बात करें तो महिलाओं को यहाँ भी यहाँ एक ओनली एक किलोमीटर की दौड़ होने वाली है, वहाँ उनको 1600 मीटर होने वाली है मेल को, फीमेल को ओनली एक किलोमीटर की दौड़ होगी, जो कि छः मिनट में उनको कंप्लीट करनी होगी। इसी के साथ यहाँ पर ऊंची कूद होगी, पुरुषों के लिए जो है न्यूनतम चार फीट आपकी ऊंची कूद होगी, महिलाओं के लिए तीन फीट होगी। लंबी कूद जो है वो पुरुषों के लिए बारह फीट होगी, महिलाओं के लिए नौ फीट होगी। गोला फेंक जो है पुरुषों के लिए सोलह पाउंड का गोला होगा आपका, और महिलाओं के लिए जो है बारह पाउंड का गोला होगा। तो आपको गोला फेंक भी यहाँ करना होगा। तो इतनी चीज़ों से आपको गुजरना है अपने सिलेक्शन प्रोसेस के लिए। और जब इतनी चीज़ों से आप पूरी सब में अगर आप क्वालिफाई हो जाते हैं तो इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल चेकअप करके आपकी यहाँ ज्वाइनिंग हो जाएगी।
चलिए अब बात कर लेते हैं कि फॉर्म भर जब आप भरने जाएंगे तो आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो यहाँ आपका पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो होना चाहिए और यहाँ आप देख लीजिए साढ़े तीन सेंटीमीटर से साढ़े चार सेंटीमीटर तक J P G P N G में आपका यहाँ फ़ोटो होना चाहिए पासपोर्ट साइज़ का। और साथ में यहाँ जो है फ़ोटो आपकी अच्छी गुणवत्ता में यानी कि अच्छी क्वालिटी में होना चाहिए। फ़ोटो का साइज़ जो होगा आपका 25 के बी से कम होना चाहिए। और बाकी की ये देख लीजिए यहाँ लिखा हुआ फोटोग्राफ में कान स्पष्ट रूप से देखे जाने चाहिए। तो ये बाकी की जितनी भी चीज़ें आप लोग नोटिफिकेशन में अच्छे से पढ़ लीजिएगा एक बार। नोटिफिकेशन का लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग जाके इसे डाउनलोड कर लीजिएगा और बाकी भी विस्तार से पढ़ लीजिएगा। तो ये थी इस वैकेंसी से रिलेटेड सारी डिटेल्स। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को इस वैकेंसी से रिलेटेड जितनी भी ज़रूरी जानकारी थी वो सभी मैंने आप लोग को बहुत ही अच्छे से बता दी है और आप लोग को ये सब समझ में आ गया है। अगर अभी भी कोई चीज़ छूट रही हो या आप लोग को कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, मैं आप लोग को वहाँ इसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और नोटिफिकेशन जाके डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेना, Official Notification इसका, और इसे बाकी डिटेल में भी आप लोग पढ़ सकते हैं। और जितने भी लोग हैं इसे अप्लाई ज़रूर करिएगा। बहुत सारे लोगों को ये भी डाउट होगा कि हम अगर अदर स्टेट से हैं तो क्या हम इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो जी हाँ, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन यही है कि आप यहाँ जनरल में काउंट होंगे। आपको अगर आप O B C, S C, S T category से हैं और आप अगर चाहते हैं कि आपको भी यहाँ आरक्षण मिलेगा तो जी नहीं, आरक्षण सिर्फ यहाँ बिहार राज्य के कैंडिडेट को ही मिलेगा, बाकी सब यहाँ जनरल में ही काउंट होंगे अदर स्टेट वाले। तो आप लोग भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो जल्द से जल्द इस फॉर्म को भर दीजिएगा। 16 अगस्त से इसका फॉर्म Apply Online स्टार्ट हो जाएगा। तो इसका जो Apply Online का लिंक है 16 अगस्त को मैं उसको भी डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, तो वहाँ से भी आपको जाके वहाँ से भी आप अप्लाई से कर सकते हैं। तो चलिए यही थी इस वैकेंसी रिलेटेड कुछ डिटेल। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ हम लोग इसी प्रकार की गवर्नमेंट सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर की जो भी सही जॉब अपडेट होती है उनके बारे में यहाँ बात करते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट वैकेंसी की अपडेट लेकर। तब तक के लिए thank you so much, have a good day, जय हिंद, जय भारत।